नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
चेन्नई से झारखंड लौटे शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो। लंबे समय से चेन्नई में अपना इलाज करा रहे मंत्री जगरनाथ महतो सोमवार को रांची वापस लौटे। बता दें, रिम्स के दो चिकित्सकों की टीम ने चार्टर्ड विमान से उन्हें रांची लाया। रांची एयरपोर्ट पर स्वयं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उनकी अगुवाई की। इस दौरान मुख्यमंत्री और मंत्री दोनों काफ़ी भावुक हो गए। मंत्री फिलहाल रांची स्थित अपने नए सरकारी आवास में रहेंगे। इस आवास की तमाम व्यवस्था को भी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंत्री के आगमन के पूर्व खुद जाकर देखा। यहाँ तमाम चिकित्सा उपकरण भी लगे हुए हैं। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी रांची सहित राज्य के अधिकतर हिस्सों में सोमवार को बारिश हुई। बता दें, रांची मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने सोमवार को बताया कि शुक्रवार तक पूरे राज्य में अच्छी बारिश की संभावना है। उन्होंने बताया कि पिछले 24 घंटे में झारखंड में मानसून सक्रिय रहा। राज्य के सभी स्थानों पर हल्की से मध्य दर्ज की बारिश हुई। एक दो स्थानों पर भारी बारिश दर्ज की गई है। बता दें, सबसे अधिक बारिश अड़सठ पॉइंट दो एम एम सिमडेगा में दर्ज की गई। सबसे अधिकतम तापमान इकतीस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस पाकुड़ में, जबकि सबसे कम न्यूनतम तापमान बाईस दशमलव छः डिग्री सेल्सियस चाईबासा में दर्ज किया गया। अभिषेक आनंद ने बताया कि 15 से 18 जून तक राज्य के लगभग सभी स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। झारखंड में खून की कमी से अब नहीं होगी किसी की मौत, मुख्यमंत्री। झारखंड के ब्लड बैंकों में खून की कमी रहती है। समय पर रक्त नहीं मिलने से कई लोगों की मृत्यु हो जाती है। आज कुछ जिलों में ब्लड कंपोनेंट सेपरेशन यूनिट निर्माण के लिए शिलान्यास किया गया है। सभी जिलों में इस तरह की व्यवस्था हो, इस लक्ष्य के साथ सरकार आगे बढ़ रही है ताकि ब्लड बैंक में खून की कमी न हो और किसी की मृत्यु का कारण खून की कमी न बने। ये बातें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कही। Shri Soren Jharkhand state AIDS control society द्वारा विश्व रक्तदाता दिवस के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में बोल रहे थे। महिला समूह को एम्पावर कर बनाएंगे स्वावलंबी, बादल पत्रलेख। कृषि पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल ने कहा कि कृषि के क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए सरकार कई कदम उठा रही है। इसी दिशा में राज्य के 425 महिला समूह को ट्रैक्टर और रोटावेटर 80% अनुदान पर दिया जा रहा है, जिसकी शुरुआत रांची से की जा रही है। बता दें, मंत्री सोमवार को Jharkhand agriculture machinery testing and training centre परिसर में कृषि यांत्रिकीकरण प्रोत्साहन योजना अंतर्गत मिनी ट्रैक्टर एवं सहयोगी कृषि यंत्र के वितरण समारोह में बोल रहे थे।
दरोगा नियुक्ति में आरक्षण को लेकर दायर याचिका खारिज। झारखंड high court के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में दरोगा नियुक्ति के लिए ली गई प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण नहीं दिए जाने को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने प्रार्थी गुलाम सादिक और अन्य की याचिका को यह कहते हुए खारिज कर दिया कि इन मामले में एकल पीठ का निर्णय बिल्कुल सही है, इसलिए अदालत इस मामले में हस्तक्षेप नहीं करेगी। मानव जीवन की सुरक्षा के लिए करना चाहिए स्वैच्छिक रक्तदान, हेमंत सोरेन। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि मानव जीवन की सुरक्षा के लिए स्वैच्छिक रक्तदान करना चाहिए। झारखंड के ब्लड बैंकों में खून की कमी रहती है, समय पर रक्त नहीं मिलने से कई लोगों की मृत्यु हो जाती है। आज कुछ जिलों में ब्लड कंपोनेंट सेपरेशन यूनिट निर्माण के लिए शिलान्यास किया गया। बता दें, मुख्यमंत्री ने रांची, हजारीबाग, गिरिडीह, गुमला, पलामू और जमशेदपुर स्थित सदर अस्पताल में ब्लड कंपोनेंट सेपरेशन यूनिट का ऑनलाइन शिलान्यास एवं शैक्षिक रक्तदान calendar, Jharkhand state AIDS control society के यूट्यूब चैनल एवं जे एस ए सी एस की नई सेवा डिजिटल डोनर सर्टिफिकेट का शुभारंभ किया। पोस्ट कोविड मरीजों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन लॉन्च। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने सोमवार को राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के आईपीएच में पोस्ट कोविड मरीजों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन लॉन्च किया। इस अवसर पर बन्ना गुप्ता ने कहा कि कोविड नाइन्टीन से ठीक होने के बाद लोगों में शारीरिक या मानसिक रोग से ग्रसित होने की सूचना आ रही थी। ऐसे मरीजों की संख्या बढ़ रही थी, जिसको ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार ने पहल करते हुए United State Agency for International Development के सहयोग से निष्ठा स्वास्थ्य संपर्क ऑनलाइन ऐप का शुभारंभ किया गया है। हजारीबाग के एसपी कार्तिक सड़क दुर्घटना में घायल। हजारीबाग के पुलिस अधीक्षक कार्तिक एस का वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो गया। बता दें इस हादसे में घायल हो गए हैं। घटना रामगढ़ में हुई बताई जा रही है। बताया गया है कि एसपी कार्तिक हजारीबाग से रांची जा रहे थे। इसी क्रम में एसपी की गाड़ी के सामने स्कूटी के आने से वह एक ट्रेलर से जा टकराई। हादसे में एसपी के अलावा तीन बॉडीगार्ड भी घायल हुए हैं। कोरोना से ठीक हो चुके मरीजों को मिलेगा ऑनलाइन चिकित्सा परामर्श। कोरोना वायरस के संक्रमण से ठीक हो चुके मरीजों में से कई लोगों को बाद में भी स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो रही है। ऐसी स्थिति में राज्य सरकार ने उन्हें ऑनलाइन चिकित्सकीय परामर्श देने की व्यवस्था की है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने इसे लेकर सोमवार को post Covid helpline number zero तिहत्तर चौदह बयासी तेरह पचासी जारी किया है। झारखंड में एक सौ इक्यावन नए केस मिले हैं, जो रांची से 12, पूर्वी सिंहभूम सत्ताईस, हजारीबाग पंद्रह, बोकारो चार, धनबाद तेईस, रामगढ़ पाँच, पश्चिमी सिंहभूम छः, कोडरमा एक, पलामू तीन, देवघर तीन, गुमला बारह, गिरिडीह पाँच, खूंटी से जीरो, लातेहार पाँच, सरायकेला चार, सिमडेगा चार, गढ़वा तीन, लोहरदगा एक, चतरा तीन, गोड्डा सात, जामताड़ा से आठ मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार पचासी है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या तीन हज़ार बासठ है। भारत में उनसठ हज़ार नौ सौ अंठावन नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या नौ लाख आठ हज़ार पाँच सौ सैंतालीस है। लातेहार मुठभेड़ की सीआईडी जांच। झारखंड के लातेहार जिले के गारू थाना क्षेत्र स्थित पीरी जंगल में 12 जून की सुबह हुई गोलीबारी में एक ग्रामीण युवक की मौत मामले में गोली चलाने वाले जवान पर गैर इरादतन हत्या का मुकदमा दर्ज होगा। बता दें, पूरे प्रकरण की जांच अपराध अनुसंधान विभाग सीआईडी करेगी। इसे लेकर पुलिस मुख्यालय के स्तर पर सहमति लगभग बन गई है। हालांकि यह भी कहा जा रहा है कि जांच में जवान की लापरवाही साबित होने पर ही उस पर गैर इरादतन हत्या का मुकदमा दर्ज होगा। झारखंड में ब्लैक फंगस से पाँच मरीजों की मौत। झारखंड में ब्लैक फंगस से 24 घंटे के भीतर पाँच लोगों की मौत हुई है। हालांकि राहत की बात यह भी है कि इस बीच कुल 12 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। राज्य में इसके चार और मरीज मिले हैं। इसमें एक की जांच में ब्लैक फंगस के संक्रमण की पुष्टि हो चुकी है, जबकि तीन संभावित मरीज हैं। बता दें, अब तक राज्य में इसके पुष्टि मामले में बढ़कर उनासी हो गए हैं, जबकि इक्यावन संभावित मरीज हैं। अब तक 25 लोगों की जान ब्लैक फंगस से गई है, जबकि सैंतीस स्वस्थ भी हो चुके हैं। झारखंड में unlock 3 में और छूट। सरकार जल्द ही राज्य भर में 17 जून तक स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के रूप में लागू मिनी लॉकडाउन में और छूट दे सकती है। बता दें, पिछले एक हफ्ते में कोरोना संक्रमण में काफ़ी तेजी से कमी आई है। राज्य के 24 में से 20 जिलों में नए कोरोना संक्रमित अब 10 से भी कम मिल रहे हैं। मौत के मामले भी कम हो गए हैं। बता दें, पूर्वी सिंहभूम, हजारीबाग और रांची में भी कोरोना संक्रमण की स्थिति नियंत्रण में आ गई है। ऐसे में unlock 3 में सरकार जीवन सामान्य की ओर ले जाने पर निर्णय ले सकती है। झारखंड के पंचायतों में गठित की जाएगी anti human trafficking club. झारखंड के पंचायतों में एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग क्लब का गठन किया जाएगा। इसके लिए राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग व बाल कल्याण संघ ने संयुक्त रूप से प्रयास शुरू कर दिए हैं। प्रारंभिक चरण में खूंटी जिले में पायलट प्रोजेक्ट के तहत कार्य का शुभारंभ होगा। इस योजना में पंचायत प्रतिनिधियों को प्रशिक्षित किया जाएगा। इसके लिए पुलिस को पूरे देश में ट्रैफिकिंग की रोकथाम के लिए ट्रेनिंग देने वाले आईपीएस अधिकारी डॉक्टर पीएम नायर ने भी प्रशिक्षण देने को लेकर सहमति जताई है। किसानों के धान के बकाया भुगतान के खिलाफ भाजपा 18 को खेतों में देगी धरना। किसानों के धान के बकाये का भुगतान नहीं करने के खिलाफ प्रदेश भाजपा आगामी 18 जून को खेतों में धरना देगी। बता दें, प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि झारखंड राज्य में बीते वर्ष धान की अच्छी फसल होने से किसान काफ़ी उत्साहित थे।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर नवंबर 2020 में किसानों से धान क्रय का कार्य प्रारंभ हुआ, परंतु एक सप्ताह बाद कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष और सरकार के मंत्री रामेश्वर उरांव के द्वारा जारी आदेश, जिसमें गीले धान का कारण बताकर मुख्यमंत्री के आदेश को दरकिनार करते हुए धान खरीद पर अनावश्यक रोक लगाई गई, जिससे किसानों को काफ़ी परेशानी हुई। दीपक प्रकाश ने कहा कि अभी पूरे राज्य में धान की बुआई एक हफ्ते के अंदर प्रारंभ होने वाली है, लेकिन खरीदे हुए धान की बकाया राशि का भुगतान झारखंड सरकार के द्वारा अभी तक नहीं किया गया है। स्कूल खुलने के पहले सभी शिक्षकों को वैक्सीन लेना जरूरी। स्कूल खुलने के पहले सभी शिक्षकों को कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन लेना अनिवार्य होगा। बता दें, स्कूल खुलने के बाद शिक्षण कार्य शुरू होगा तो शिक्षक और विद्यार्थी संपर्क में आएंगे। ऐसे में कोरोना संक्रमण रोकने की जिम्मेदारी शिक्षकों की ही होगी। इसके लिए शिक्षकों को टीका लेना अनिवार्य किया गया है। बता दें, रांची के उपायुक्त ने जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षक को इस संबंध में निर्देश दिया है और शिक्षकों की सूची तैयार करने को कहा है। देश की जीडीपी में किसानों का अहम योगदान, बादल पत्रलेख। राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि देश की जीडीपी में किसानों का अहम योगदान है। केंद्र सरकार को चाहिए कि कृषि विकास के लिए राशि का आवंटन समानुपातिक तरीके से सुनिश्चित किया जाए। बादल सोमवार को केंद्रीय कृषि मंत्री के साथ एनएफडीबी के शासी निकाय की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग बैठक में बोल रहे थे। यह बैठक मछली पालन, पशुपालन एवं डेयरी विकास के लिए केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह की अध्यक्षता में हुई, जहां विभिन्न राज्यों के मंत्री ने भाग लिया। धन्यवाद।